नमस्कार किसान भाइयों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल Kisan jankari। मैं अभिषेक आप सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं और आज हम लेकर आए हैं वर्ष 2020 और 21 के लिए सभी खरीफ फसलों पर लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य पर वृद्धि की गई है केंद्र सरकार द्वारा। चलिए यहाँ पर चौदह फसलें हैं जो कि केंद्र सरकार ने यहाँ पर फसलों के दाम बढ़ा दिए गए हैं। चलिए यहाँ पर सोयाबीन की मैं बात करता हूँ तो सोयाबीन यहाँ पर सैंतीस सौ दस रुपये प्रति क्विंटल दो हज़ार उन्नीस बीस में ख़रीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर दो हज़ार बीस इक्कीस में यहाँ पर जो अड़तीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो यहाँ पर एक सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर जो है बढ़ा दिया गया है। चलिए अगली फसल की यहाँ पर बात करते हैं और अगली फसल जो है उड़दा है। उड़दा यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस बीस में सत्तावन सौ रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर दो हज़ार बीस इक्कीस में छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो तीन सौ रुपये यहाँ पर बढ़ा दिए गए हैं। और चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। अगली फसल जो है यहाँ पर धान है। यहाँ पर धान सामान्य जो है 2019-20 में अठारह सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में अठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो यहाँ पर तिरपन रुपये यहाँ पर बढ़ा दिए गए हैं। और सामा धान की जो बात करते हैं, धान ए ग्रेड की ए ग्रेड की बात करते हैं तो यहाँ पर 2019-20 में अठारह सौ रुपये प्रति अठारह सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर ख़रीदा गया था, लेकिन 2020-21 में अठारह सौ अट्ठासी रुपये प्रति क्विंटल खरीदा जाएगा। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो तिरपन रुपये इसमें बढ़ाए गए हैं। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। और अगली फसल जो है जो तुअर है अरहर, और इसकी 2019-20 में इसे अट्ठावन सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से ख़रीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो दो सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर बढ़ोतरी की गई है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। अगली फसल जो है यहाँ पर मूंग है। मूंग 2019-20 में सात हज़ार रुपये सात हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर ख़रीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 7,196 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 146 रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। अगली फसल जो है मूंगफली है। मूंगफली 2019-20 में यहाँ पर 5090 रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 5,275 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 185 रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ाया गया है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। अगली फसल है मक्का। मक्का 2019-20 में इसे 1760 रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 1850 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो एक सौ, सॉरी, 90 रुपये प्रति क्विंटल यहाँ पर जो है बढ़ाया गया है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। चलिए बाजरा, बाजरा 2019-20 में इसे 2000 रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 2150 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 150 रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ाया गया है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। और ज्वार हाइब्रिड, ज्वार हाइब्रिड 2019-20 में 2550 रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 2620 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 70 रुपये इसमें बढ़ाए गए हैं। और ज्वार यहाँ पर दूसरी क्वालिटी की बात कर लेते हैं, ज्वार माल्डंडी यहाँ पर 2019-20 में 2570 रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 2640 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 70 रुपये इसमें बढ़ाए गए हैं। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। अगली फसल जो है रागी है। रागी 2019-20 में 3150 रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 3295 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 145 रुपये प्रति क्विंटल की दर से यहाँ पर बढ़ाया गया है। चलिए यहाँ पर अगली फसल की ओर चलते हैं और यहाँ पर तिल की बात करते हैं। तिल 2019-20 में 6485 रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 6855 रुपये कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 370 रुपये यहाँ पर जो है बढ़ाया गया है। चलिए अगली फसल की ओर चलते हैं। और मैं कपास की बात कर लूँ तो कपास दो क्वालिटी में यहाँ पर खरीद केंद्र सरकार खरीदती है। यहाँ पर कपास माध्यम जो है 2019-20 में 5255 रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में 5515 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो 260 रुपये यहाँ पर जो है बढ़ाया गया है। और यहाँ पर जो है कपास, दूसरे कपास की बात कर लेते हैं जो की है, लंबा रेशा वाला है और इसे जो है पचपन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था 2019-20 में, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में अट्ठावन सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल यहाँ पर जो है बढ़ाया गया है। चलिए अगली जो है फसल की बात कर लें। तो यहाँ पर अगली फसल जो है राम तिल है। राम तिल यहाँ पर 2019-20 में पाँच हज़ार नौ सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल खरीदा गया था, लेकिन इसे बढ़ाकर 2020-21 में छः हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो सात सौ पचपन रुपये प्रति क्विंटल यहाँ पर जो है बढ़ा दिया गया है। चलिए अगली फसल की बात कर लें। और यहाँ पर किसान भाइयों हमने जो है पंद्रह चौदह फसलों का यहाँ पर पूरा विवरण आपको बता दिया है। और अगर किसान भाइयों इसी प्रकार की वीडियो आप चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। और अगर वीडियो अच्छा नहीं लगता तो डिसलाइक ज़रूर करें। धन्यवाद किसान भाइयों।